नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर SANDEEP दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला बताने वाला हूँ लिंग के साइज़ को बढ़ाने के लिए। दोस्तों आमतौर पे यूट्यूब पे हज़ारों वीडियो आपको मिल जाएंगी कि सरसों का तेल लगाओ, जैतून का तेल लगाओ, लिंग का साइज़ बढ़ जाएगा। और जी शहद, शहद लगाओ, कबूतर की वीठ लगाओ, कपूर उरे परे ए टू जेड दोस्तों हज़ारों चीज़ें इस तरीके की यूट्यूब के ऊपर बताई जाती हैं। जब उसे कोई भी यूज करता है तो उसका रिजल्ट होता है दोस्तों ज़ीरो। ये वीडियो दोस्तों खाली एक यूट्यूब के ऊपर अपने सब्सक्राइबर और व्यूवर्स बढ़ाने के लिए इस तरीके की वीडियो डाली जाती है, आयुर्वेद का झूठा प्रचार किया जाता है। तो दोस्तों इस तरीके की वीडियो से आप बचो। जो रियल जानकारी है, जो रियल नुस्खे हैं, वो दोस्तों बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे यूट्यूब के ऊपर। कुछ खास और उच्च कोटि के वैद्य ही, उच्च कोटि के डॉक्टरी और उच्च कोटि के जानकार ही अच्छे नुस्खे बताते हैं। बाकी तो यूट्यूब के ऊपर दोस्तों वीडियो की कॉपी हो रही है और कुछ नहीं हो रहा। खाली यूट्यूब पे नुस्खों की वीडियो की कॉपी होती है और कुछ नहीं होता दोस्तों। यूट्यूब के ऊपर मुश्किल से दो चार परसेंट ही बंदे जानकार होंगे, बाकी पचानवे परसेंट बंदे फ्रॉड हैं। अब दोस्तों बहुत सारे भाई मैसेज करते हैं, हाँ जी हमने फलाने फलाने बंदे से दवा ली, हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमारी कहानी जीरो की जीरो रही। तो दोस्तों अगर आप किसी अच्छे जानकार बंदे से दवा लोगे तो वो आपको हंड्रेड परसेंट फ़ायदा करेगी, चाहे वो आपको बीस तीस परसेंट फ़ायदा करे या पचास परसेंट फ़ायदा करे। हाँ ये हो सकता है एक बार में आपकी समस्या सौ परसेंट ठीक नहीं होती, मगर कुछ ना कुछ वो दवा खाने के बाद आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। अगर आप किसी टुच्चू मुच्चू लल्लू पंजू फ्रॉड बंदे से दवा लेते हो तो वो आपको पाँच सात परसेंट भी असर नहीं दिखाएगी। दोस्तों हालांकि मेरी इच्छा नहीं है इस तरीके की बातें करना और ना ही मुझे ये चीज़ें शोभा देती हैं, क्योंकि दोस्तों मैं एक डिग्री होल्डर डॉक्टर हूँ और एक अच्छी फैमिली से हूँ, तो इस तरीके की बातें करना मुझे शोभा नहीं देती। मगर दोस्तों जो हकीकत है वो नहीं छुप पाती, मतलब मैं बोलने से अपने आप को नहीं रोक पा रहा हूँ। हालांकि मैं ये बोलना नहीं चाहता था, मगर बोल पाया, उसके लिए मैं बोल दिया मैंने, मैं माफ़ी चाहता हूँ। बाकी हम अपने टॉपिक पे आते हैं, अपने नुस्खे पे आते हैं। तो दोस्तों ये फार्मूला, ये तिला उन भाइयों के लिए है जिनकी उम्र चालीस साल से कम है। जो चालीस साल से कम उम्र के हैं उनके लिए ये तिला है। ये लिंग की लंबाई और मोटाई दोनों चीज़ों को बढ़ाएगा और हंड्रेड परसेंट गारंटी से बढ़ाएगा।
अगर मेरा ये फार्मूला कहीं भी फेल होता है या मैंने पीछे जितने भी फार्मूले बताए हैं, अगर कोई फार्मूला मेरा फेल होता है तो आप मुझे बताओ, उस चीज़ का जिम्मेदार मैं हूँ। दोस्तों निन्यानवे परसेंट ये फार्मूले सक्सेस हैं, कोई एक दो परसेंट बदकिस्मत ही लोग होंगे जिनके ऊपर ये फार्मूले काम ना करें, नहीं तो हर बंदे के ऊपर ये फार्मूले काम करते हैं। और बिल्कुल दोस्तों लिखित रूप में काम करेगा और सीना ठोक के मैं ये चीज़ कहता हूँ कि ये मेरा फार्मूला हंड्रेड परसेंट कारगर है। और पीछे भी जितने मैंने बताए हैं, कोई उनमें एक आध फार्मूला ऐसा चाहे हो जो मतलब कम कारगर हो, नहीं तो मेरे सारे फार्मूले हंड्रेड परसेंट कारगर हैं, मतलब कहीं फेल होने वाले हैं ही नहीं। हालांकि दोस्तों एक चीज़ और है कि ये फार्मूले थोड़े महंगे होते हैं और थोड़ी ये चीज़ें ढूंढने में दिक्कत होती है, मगर ये दोस्तों हंड्रेड परसेंट कारगर होते हैं। संघर्ष करना पड़ता है इन्हें ढूंढने के लिए और थोड़ी मेहनत भी लगती है इन्हें बनाने के लिए, खर्च भी होता है, मगर दोस्तों ये फेल होने वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं है। तो नुस्खे पे आते हैं दोस्तों। सबसे पहले लेना है शार्क लीवर ऑयल। ये दोस्तों आपको किसी अच्छे बड़े पंसारी स्टोर पे मिलेगा। ये आपको लेना है 40 ग्राम। उसके बाद दोस्तों आपको लेना है सांडे का तेल। सांडा एक जानवर होता है, उसका तेल। और जो शार्क लीवर ऑयल जो दोस्तों समुद्रों में शार्क मछली पाई जाती है, उस मछली के लीवर में से ये तेल निकाला जाता है, वो तेल ये होता है शार्क लीवर ऑयल। और सांडे का तेल आप जानते ही हो, सांडा एक जानवर होता है, रेतली जगह पे वो पाया जाता है और गर्म एरियो में पाया जाता है, तो उसका तेल। इसके अलावा दोस्तों मालकांगनी का तेल। मालकांगनी एक बूटी होती है, काफ़ी सारी मैंने वो वीडियो में दिखा रखी है। इसके अलावा दोस्तों बीर बहुटी का तेल। बीर बहुटी दोस्तों एक छोटा सा कीड़ा होता है, मकड़ी जैसा, तो उसका तेल निकाला जाता है पाताल यंत्र से, वो तेल। और इसके अलावा दोस्तों रीछ की चर्बी, शेर की चर्बी और लौंग का तेल, ये दोस्तों सारी चीज़ें आपको ले लेनी है। इसकी जो चर्बी है दोस्तों उसे पिघला के और उसे जमा लेना है, यानी कि पिघला के जो तेल बनेगा वो तेल यूज करना, वो टोटल वैसे डायरेक्ट नहीं डालनी। और बाकी दोस्तों शेर और भालू की चर्बी ये आपको कहाँ मिलेगी, मैंने पीछे भी अपनी वीडियो में बताया है और अब फिर बता देता हूँ। दोस्तों जहाँ पे भी जंगल का एरिया होता है तो वहाँ पे अक्सर जानवर मर जाते हैं, जंगली जानवर मर जाते हैं, शेर, भालू, हाथी, गिदड़, बिल्ला, ए टू जेड जो भी हैं। अब जो जो इस दुनिया में आया है, जो जिसमें जान है, तो उसे एक दिन मरना भी होता है। तो इस तरीके से ऐसा होता है कि जंगल के एरिए में जानवर ये मर जाते हैं, कुछ बूढ़े होने की वजह से, कुछ घायल होने की वजह से, तो इस तरीके से ये जानवर मर जाते हैं और उनका पोस्टमार्टम करने के लिए डॉक्टर आते हैं।
जो वन विभाग के कर्मचारी होते हैं, जो डॉक्टर होते हैं, वन विभाग के जानवरों के डॉक्टर होते हैं, तो वो इनका पोस्टमार्टम करने आते हैं और उनसे आप ये चीज़ ले सकते हो, क्योंकि जो डॉक्टर होते हैं वो उनकी खाल और उनके कुछ कीमती पार्ट जो होते हैं, काम के पार्ट होते हैं, वो निकाल के वो ले जाते हैं। बाकी वो जानवर को वैसे ही दबा देते हैं और या जला देते हैं। ज़्यादातर केसों में जानवर को जला ही देते हैं, दबाते कम है, जलाते ज़्यादा हैं, क्योंकि जंगल के एरिए में लकड़ी उन्हें अच्छी मात्रा में मिल जाती है, तो वो वैसे ही जो इधर उधर लकड़ी पड़ी होती है वो इकट्ठी करके उसे जला देते हैं, क्योंकि वहाँ पे खड्डा खोदने के लिए जेसीबी को ले जाने में दिक्कत होती है, तो इस तरीके का सिस्टम होता है। अब दोस्तों उनसे आप जाके अपनी समस्या बताएँ कि ये चीज़ हमें चाहिए इस काम के लिए और हमें आप थोड़ी थोड़ी मात्रा में दे दें, तो वो आपको दे देंगे, वो आपको मना नहीं करेंगे क्योंकि वो चीज़ उनके लिए वेस्ट है। थोड़ी बहुत मात्रा में वो आपको दे देंगे आपके काम के लिए। अब दोस्तों इन सारी चीज़ों को मिक्स करके आप एक कंच की शीशी में रख लें और उसके बाद दस पंद्रह पंद्रह बूंद इस तेल की लेके आपको अपने लिंक पे इस तरीके से मालिश करनी है। इस तरीके से एक या दो उंगलियों से, ये खींच खींच के इस तरीके से मालिश नहीं करनी, एक या दो उंगलियों से इस तरीके से मालिश करनी है और अगला हिस्सा आप बचा दें, बाकी आप पूरे पे इस तरीके से मालिश करें नीचे ऊपर चारों तरफ। उसके बाद दोस्तों पान का या धतूरे का पत्ता आप हल्का सेक के ऊपर बांध दें और उसके ऊपर पन्नी लपेट दें। अब दोस्तों ये आपको लगातार सात से दस दिन यूज करना है। और दोस्तों इसमें आपको एक चीज़ का खास ध्यान रखना है कि आपको अपने पेनिस पे पानी नहीं लगने देना, पेनिस को पानी से बचाना। अगर आपको नहाना भी है तो आप कमर से ऊपर ऊपर आप नहाएं ताकि पेनिस के ऊपर पानी ना लगे, इस चीज़ का खास ध्यान रखें। तो दोस्तों सात से दस दिन आप इसे यूज कर लेते हैं तो आपका पेनिस साइज बढ़ जाएगा। बाकी आप लगातार इसे एक से दो महीने भी यूज कर सकते हैं। मगर दोस्तों अगर इसे छः सात दिन यूज करने के बाद पेनिस के ऊपर दाने निकलते हैं, छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप इस तेल को लगातार यूज करते रहें। जब वो दाने ज़्यादा बड़े हो जाएं, फूट जाएं, उनमें जलन महसूस हो, तो तब आप कुछ दिन के लिए इस तिले को बंद कर दें और कोई भी आप उस पर बीटाडीन क्रीम वगैरह आप लगा सकते हो, या आप अ, सरसों का तेल या मक्खन या नीम का तेल कोई भी आप उस पर यूज कर सकते हैं ताकि वो जख्म जल्दी ठीक हो जाएं। और ठीक होने के बाद फिर से आप इसे यूज करें, फिर दोबारा इस तरीके की समस्या नहीं होगी और पेनिस का साइज हंड्रेड परसेंट बढ़ जाएगा दोस्तों। और दोस्तों एक बार फिर मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि इस तरीके की चीज़ों से आप बचें। जो आपको बता देते हैं हाँ जी, आप सरसों का तेल लगा लो, जैतून का तेल लगा लो, दालचीनी का तेल लगा लो, तिल का तेल लगा लो, इससे पेनिस साइज़ बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा आपको कि इन चीज़ों का अगर आप सरसों का तेल, जैतून का तेल, मालकांगनी तेल, कोई भी आप ये इस तरीके का आयुर्वेदिक तेल यूज़ करते हैं तो इसका किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। किसी तरीके का साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बल्कि इससे फ़ायदा होगा, नसों को ताकत मिलेगी, मगर ऐसा नहीं है कि पेनिस का साइज़ बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। कोई सौ में से एक आध केस में कोई तुक्का लग जाए और साइज़ बढ़ जाए तो वो बात अलग है, बाकी पेनिस का साइज़ इससे नहीं बढ़ेगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे दूसरे चैनल SANDEEP AYURVEDA टू को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।